नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी के सभी? आई होप सभी हेल्दी हैं, अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं और प्री की ही नहीं मेंस के लिए भी अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो मेंस के लिए अभी मैंने साढ़े ग्यारह बजे का सेशन ओवर किया। आ, सेशन का आखिरी का अगर आप दस पंद्रह मिनट का सेक्शन देखें, उसमें मैंने यही डिस्कस किया कि कंसेप्ट के अलावा, प्रैक्टिस के अलावा और क्या चीज़ ज़रूरी रहती है मेंस में अच्छा स्कोर करने के लिए। अब मैं क्योंकि रीजनिंग का सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ तो मैंने रीजनिंग को एज अ बेस लेते हुए बच्चों से पूछा कि आपको 2021 में सबसे मुश्किल पेपर कौन सा लगा। तो ज़्यादातर बच्चों ने बोला कि sir I B P S P O mains हमें सबसे मुश्किल रीजनिंग का सेक्शन लगा। तो फिर मैंने उनको पूरा का पूरा वीडियो शो किया एग्ज़ाम एनालिसिस का कि 2022 के अंदर 2021 के I B P S P O mains में क्या क्या क्वेश्चंस आए थे, क्या वेटेज था, क्या उनका लेवल था, सारी चीज़ें दिखाई और उनको बताया कि आपको ये पेपर कैसे अटेम्प्ट करना था, कैसे सबसे मुश्किल जो बच्चों को पेपर लगा उसमें भी 20 प्लस मार्क्स लाना ईजी तो नहीं बोलूँगा बट बहुत डुएबल था। तरीका क्या था, क्या अप्रोच थी, क्या-क्या चीज़ों पे इस साल हम ध्यान दें जिससे कि उस स्टेज पे पहुंच पाएँ, उस पोजीशन पे आ पाएँ कि हम भी 20 प्लस स्कोर कर पाएँ। तो उसमें जो सबसे पहली चीज़ थी कि पेपर को राउंड्स में अटेम्प्ट करना, राउंड वन राउंड टू में, राउंड वन में मिसलिनियस के मैक्सिमम अटेम्प्ट करना और पूरा पेपर ज़रूर देखना और पेपर देखते हुए कि राउंड टू में कौन-कौन सी पजल्स अपने उठाएंगे, शॉर्ट पजल्स कौन सी है, लॉन्ग पजल्स कौन सी है, उनको एक बार रीड करके फाइनलाइज करना कि भाई प्रायोरिटी वन प्रायोरिटी टू पे ये रहेगी, इससे ज़्यादा तो पजल हो भी नहीं पाती है। पूरा का पूरा मैंने दिखाया। आ, एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने और बताई कि वो था कि क्वेश्चन आप कैसे सेलेक्ट करते हैं, क्वेश्चन सिलेक्शन का बताया मैंने। साथ ही साथ ये बताया कि थ्रू आउट द पेपर कितना इंपॉर्टेंट रहता है बच्चों के लिए कंपोजर मेंटेन करना। कंपोजर मेंटेन करना क्यों मस्ट है ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मस्ट है क्योंकि जैसे ही आप कंपोजर लूज़ करते हो आपका प्लान, प्लान बिल्कुल ख़त्म हो जाता है वहीं पर, कोई प्लान फॉलो नहीं करते, फिर आप हड़बड़ा के अटेम्प्ट करते हो और हड़बड़ा के जो अटेम्प्ट करता है ना वो बस टाइम वेस्ट करता है, सॉल्व कुछ नहीं कर पाता है। फिर बहुत बार आपने देखा होगा कि यार आखिरी के जो हमारे आठ दस मिनट है सर इधर उधर घूमने में निकल जाते हैं, कभी इस क्वेश्चन को देखेंगे कभी उस क्वेश्चन को देखेंगे, सॉल्व कुछ भी नहीं करेंगे, लग रहा है कि हो जाएगा पर फिर इतने नर्वस हो चुके हैं, इतना आउट ऑफ शेप जा चुके हैं पूरी तरीके से कि कुछ भी अटेम्प्ट नहीं हो पा रहा है। तो वो सिचुएशन कभी अपने को आने नहीं देनी। वो सिचुएशन तब आती है जब आप प्लान पे स्टिक नहीं करते। अपना एक प्लान है, वो हो सकता है हंड्रेड परसेंट आप इंप्लीमेंट कर पाओ, हो सकता है नाइन्टी कर पाओ, एटी कर पाओ, पर कोशिश करोगे उसको शुरुआत से ही रिहर्स करना स्टार्ट करोगे, उसको शुरुआत से ही इंप्लीमेंट करने की मॉक्स के थ्रू कोशिश करोगे, तभी जाके वो परफेक्ट हो पाता है। तो यही मेरा सजेशन रहेगा सभी बच्चों से कि अभी तो शुरुआत चल रही है, साल की शुरुआत हुई है, कोई भी मेंस एग्ज़ाम अभी तो नहीं है पास में, करीब से करीब आपका E S I C U D C phase two और R B assistant mains है। तो अभी से जब भी आप मॉक्स देना, सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करना इंपॉर्टेंट नहीं है, पेपर कैसे अटेम्प्ट किया जाता है थ्रू आउट हमारा आ, जो एक कंपोजर की ज़रूरत है, एक पेशेंस की ज़रूरत है, एक प्लान को इम्प्लीमेंट करने की जो नीड है, उसको लगातार अपने को एम्फेसाइज करनी है इन मॉक्स के थ्रू। जैसे बाय द टाइम अपने एग्जाम में आए ना तो अपने इतना प्रैक्टिस कर चुके हैं कि वो प्लान, वो कंपोजर, वो पेशेंस हमारा एक सेकंड नेचर बन चुका है। अब पूरी तरह से सर हमने उसको अपना लिया है, बिल्कुल लूज़ नहीं कर सकते। और उसमें फिर अपने इतना प्रैक्टिस करें कि पूरे कॉन्फिडेंस के साथ जाए कि अगर मैंने ये इंप्लीमेंट कर दिया तो कोई चांस ही नहीं है, चाहे कैसा भी पेपर आ जाए, कॉम्पिटिशन से मैं एटलीस्ट चार से पाँच मार्क्स ऊपर रहूँगा ही रहूँगा। ठीक है, तो इन बातों पे ध्यान दीजिएगा। और जो आज मैंने जो क्लास ली है ना, उसके आखिरी के दस पंद्रह मिनट आप ज़रूर देखिएगा, आप लोगों के लिए बहुत यूज़फुल होगी, क्योंकि आज जो क्वेश्चन थे थोड़े से ईजियर थे, टाइम के अंदर ही बन गए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको कुछ चीज़ें सजेस्ट की जाए, कुछ अच्छी चीज़ें बताई जाए, जिससे कि आप लोगों को आने वाले मेंस एग्जाम्स में बहुत फ़ायदा हो। ठीक है, बाकी मेंस की जो प्लेलिस्ट चल रही है मिसलिनियस की, वो तो आप जानते हैं दो हज़ार बाईस की। एम थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बारे में अगर आप नहीं जानते तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा। हाई क्वालिटी कंटेंट है, हाई क्वालिटी एक्सप्लेनेशन है, उसमें क्वांट्स के भी सिंह सर के सेशन है, रीजनिंग के मेरे सेशंस हैं, और एक कंप्लीट प्रैक्टिस प्लेलिस्ट है जिसको कंप्लीट करना मस्ट रहना चाहिए हर कैंडिडेट के लिए। ठीक है, तो चलिए guys, now that's all for today session, take care.